Hello friends, welcome to ojasstudy. Friends देखेंगे how to make mnemonics code by using remember G dot com. Remember G dot com एक वेबसाइट है जिस वेबसाइट से आप लोग फ्री में कोड को सर्च कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले कोड जानने के लिए आपको जानना जरूरी है कि किसका क्या कोड होता है। जैसा कि आप जानते हैं, जीरो का होता है जेड और यस, आपको याद रखना है। वन का आप जानते हैं टी और डी होता है। इसके बाद टू का आप जानते हैं एन होता है, थ्री का एम, फोर का आर और फाइव का एल। इसी तरह से सिक्स का जी, जे, एस एच और सी एच होता है। इसके बाद सेवन का आप जानते हैं के और सी होता है। एट का आप जानते हैं वी और एफ होता है। नाइन का आप जानते हैं पी और बी होता है। अगर ये कोड आप जानते हैं, नहीं जानते हैं तो आपको मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे, मैं आप वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके बाद देखिए, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है कि हम कोड कैसे बनाएं। आप अपने जो है mnemonic के बादशाह अगर बनना चाहते हैं तो कोड खुद आपको बनाना आना चाहिए, और कोड अगर आपको बनाने आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो आप रिमेंबर जी डॉट कॉम को फॉलो कर सकते हैं। ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आपको आपको केवल नंबर एंटर करना है। जैसे मान लीजिए 14 का बनाना चाहते हैं तो 14 के बहुत सारे कोड आपको मिल जाएंगे। आपको 14 करके सर्च बटन होगी, सर्च बटन पे क्लिक करना होगा और इससे रिलेटेड जितने भी कोड्स अवेलेबल होंगे आपको मिल जाएंगे। आप जिस, जिससे ये 14 को रिलेट करना चाहते हैं वो मटेरियल आप देखिएगा और जो आपको मिलेगा कोड, उस कोड से जो मैच कर रहा है उससे बिल्कुल यानी जिसमें समानता हो उस समानता वाले कोड को, वर्ड्स को आप उसके साथ यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। फॉर एग्जाम्पल के जैसे आप जानते हैं कि समानता का अधिकार, आपने सुना है कि इंडियन पॉलिटी में समानता का अधिकार हमारा दिया गया है। तो समानता का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 14 से लेकर के 18 तक। अब याद कैसे रखेंगे, आप जानते हैं 1 के लिए या तो टी या तो डी और 4 के लिए आर होता है। तो देखिए 1 के लिए टी और 4 के लिए आर। अब इससे अगर आप अपने मन से बनाना चाहें कोई कोड तो बना सकते हैं, या कोई वर्ड्स बनाना चाहें तो बना सकते हैं। मैंने बना दिया तारा या तारों बना दिया, ठीक है। तो तारा आप जानते हैं स्काई, आकाश में होते हैं तारे, तो तारा मैंने बना दिया। और 18 को याद करने के लिए देखिए 1 का या तो टी या तो डी, तो डी मैंने बना दिया। और 8 का आप जानते हैं यहाँ पे लिखा है वी या तो एफ, तो मैंने एफ लिख दिया या वी लिख दिया, चलिए वी लिख दिया। तो अब देखिए देव मैंने लिख दिया, डी ई वी देव। तो जब भी समानता की बात की जाए तो हम याद रखेंगे समानता की बात हमेशा तारों को देवताओं के साथ की जाती है। तो आप याद रखिएगा, इस स्काई में ऐसा माना जाता है कि आकाश में देखते हैं कि चंद ये सब तारे होते हैं, चंद्रमा, सारी चीज़ें आकाश में हैं। इसी तरह से जो कहानियों में बताया जाता है कि देवता लोग आकाश में रहते हैं। तो हमने जब भी समानता की बात करेंगे तो तारों की देवताओं की समान समानता, जैसे ध्रुव तारा है, ध्रुव तारा को भी लोग पूजते हैं और पूजनीय मानते हैं। तो इसी तरह से आप देखिए जो चीज़ें हैं कल्पना करके देख सकते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ें जो कल्पना कर सकते हैं उसे। इसके अलावा भी जो अभी मैंने ये कोड बनाया, अपने मन से बनाया, तारा और देवता देव बनाया, आप इसको रिमेंबर जी डॉट कॉम पे जा करके अपने मन से कोई भी कोड बना सकते हैं, जो भी वर्ड्स चाहें इसके लिए ले सकते हैं चौदह और अठारह के लिए। और ऐसे पकड़िएगा जैसे में समानता लगे कि हाँ समानता का अधिकार इस शब्द से मिलता जुलता ये दोनों आना चाहिए, जिससे आपको याद रहेगा। तो चलिए देखते हैं रिमेंबर जी डॉट कॉम पे चलते हैं। रिमेंबर जी डॉट कॉम पे जाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पे जाना होगा। जैसे गूगल ऑन करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे रिमेंबर, रिमेंबर जी डॉट कॉम और देखिए ये है हमारा रिमेंबर जी डॉट कॉम, सबसे ऊपर ही मिलेगा रिमेंबर जी डॉट कॉम। इस पर क्लिक करेंगे तो वेबसाइट इस तरह से ओपन होकर के आएगी। ये ऐड होता है, ऐड वेबसाइट पे चलते हैं गूगल एडसेंस के, उससे अब घबराइएगा नहीं। इसमें आप जाएंगे, आपने 14 सर्च करना है तो 14 सर्च करेंगे। 14 आपने टाइप किया, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास देखिए ये सारे कोड्स भी आ जाएं, मेजर सिस्टम के जो कोड हैं यहाँ पे मिल जाएंगे आपको ऐड के रूप में। अब देखिए जो 14 आपने किया है, तो यहाँ पे लिखा है congratulation we found how to remember 14। Major system में कैसे रिमेंबर कर सकते हैं, 14 के लिए बहुत सारे कोड हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए ये है, यहाँ पर डियर है, यहाँ पे D R W H O है, इक्वेटर है, एक्स्टर है, कतर है, द वायर है, तोरा है। अब देखिए इसमें से जो आपको मिले, जो अच्छा लगे, जो समानता का अधिकार की बात कर रहा है, यानी जो हमारे शब्द से मिल रहा है उसी को यहाँ से एक शब्द उठाएंगे। तारा है, देखिए तारा यहाँ पे मिल रहा है फ्रॉम वर्डनेट, तारा भी मिल रहा है। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे जो अगर आप अपने आप बनाना चाहते हैं बना लीजिए, अदरवाइज आप यहाँ से उठा लीजिए कोई शब्द। देखिए डियर, डेयर, डोर, ये सारे वर्ड्स मिल रहे हैं यहाँ पर। इसके साथ इतने सारे हैं, जो आपको अच्छा लगे वो यहाँ से उठाएंगे और उसके साथ साथ मैच कर लेंगे। तो मैंने खुद बनाया है, कोई ज़रूरत नहीं थी कि इसका यूज़ करें, बहुत ही रेयर केस में इसका यूज़ करते हैं, अदरवाइज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, खुद बना लेते हैं। आप भी अगर चाहें तो खुद बनाइए, अदरवाइज़ इसको यूज़ करिए। इसी तरह से मान लीजिए 18 का यूज़, 18 का देखना है तो 18 के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे 18 और 18 के बाद आप सर्च पे क्लिक करेंगे।
तो देखिए how to memorise 18 major system में 18 को कैसे मेमोराइज करेंगे। देखिए ये सारे, ये जितने भी सारे यहाँ पर लिखे हुए आ रहे हैं सभी कोड हैं, इन कोड को आप यूज कर सकते हैं। डाइफ, दीवा, देखिए केवल जो शुरू के हैं वर्ड्स इन्हीं को, H D V, A T V, Audi, दीवा, D V I, U T V, देखिए बहुत सारे ऐसे कोड्स हैं। टी वी ई कैसे आप याद कर सकते हैं। डव है, डब भी बना सकते हैं, डी का वन, वी का एट, डव। तो आप अपनी मर्जी से, जैसे मान लीजिए किसी को सर्च करना है 250, तो 250 को जैसे ही सर्च करेंगे, सर्च यहाँ पे 250 एंटर करेंगे, सर्च करेंगे तो how to memorise 250, 250 को मेमोराइज करने के लिए बहुत सारा इसमें दिया गया। देखिए आपकी मर्जी, जो वर्ड्स आपको आपके मैटर, जो आपका मैटर होगा उस मैटर से मैच करता हुआ है उसी वर्ड्स को आप पकड़ेंगे और वहाँ रख लेंगे और याद कर पाएंगे उसको। देखिए ये सब कोड हैं। इसके साथ साथ अगर मान लीजिए बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कमेंट किए थे कि ढाई सौ, तीन सौ, पाँच सौ यानी हज़ार, दो हज़ार, कितना हूँ, जितना चाहें उतना का आप यहाँ पर कोड देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी को देखना हो कि 225 या 350 या 325 ऐसे देखना हो तो 325, 325 आपने सर्च किया यहाँ पर क्लिक करके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि how to remember 325। देखिए मनीला, मिनियाल, बहुत सारे हैं इस ऐसे, आपको मर्जी जो भी आप, उस्मान अली, यूएसएस मैनली, जो भी आपकी मर्जी, जो आपके मैटर से, जो आपका मैटर होगा उस मैटर से मैच करते हुए वर्ड्स को आप पकड़िएगा और रख, रख लीजिएगा। मोनेल, इस तरह से हैं बहुत सारे वर्ड्स। वैसे खुद से बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसके साथ साथ जैसे मान लीजिए कि आपने देखा है कि घाघरा का युद्ध, आप हाँ दूसरी चीज़ें मैं बता दूं कि अगर आपने कुछ ऐसे बनाने हैं, जैसे वर्ड्स ऐसे बनाने हैं जो लगभग इस तरह से सेंचुरी से रिलेटेड हों, जैसे बहुत सारे ऐसे युद्ध हुए हैं जो कि 1500 सेंचुरी से हुए हैं, तो 1500 तो रहेगा ही रहेगा, आप छोड़ दीजिए, इसका कोड बनाने की जरूरत ही नहीं, केवल लास्ट के दो डिजिट्स जो होंगे उनके कोड्स आप बना लेंगे तो यही आप 15 बाय डिफ़ॉल्ट आप सबके सामने रखते जाएंगे, हो जाएगा आपका। जैसे 1500 में सारे युद्ध हुए हैं, सभी युद्ध जो भी हैं आप इनको नोट कर लीजिए। नोट करने के बाद केवल लास्ट के दो डिजिट्स बना लीजिए इन दोनों के कोड, और 15 बाय डिफ़ॉल्ट आप रखते जाएंगे तो इस तरह से आप सभी युद्धों को याद कर पाएंगे। जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट युद्ध हमारे इतिहास में हुए हैं सबको आप याद कर पाएंगे। अगर 1600 सेंचुरी की बात की जाए तो 1600 के लिए 1600 को अब रखने दी, रहने दीजिए, बस इसके दो डिजिट्स लास्ट के आप इसको रख लीजिए और आप ध्यान रखिएगा कि कौन सा युद्ध 1600 में हुआ है, और इस तरह से आप याद कर पाएंगे। इसी तरह से 1700 का है तो चाहें तो आप 1700 टोटल लिख करके बनाएं, यानी कि मान लीजिए कोई युद्ध हुआ है सत्रह सौ बहत्तर में। तो अगर पूरे का बनाना है तो पूरे का भी बना सकते हैं, या फिर इसको छोड़ दीजिए, बाय डिफ़ॉल्ट सत्रह लगाते रहिएगा और सेवेंटी टू का ही बना लीजिए। तो सारी चीज़ें वहाँ से सर्च कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि कैसे आप बनाते हैं और किस तरह से आप याद रख पाते हैं। तो याद करना, एग्जाम्पल के लिए मैं बता दूं कि आप जानते हैं कि घाघरा का युद्ध, घाघरा का युद्ध याद रखना हो अगर इसको तो कैसे याद रखेंगे? आप जानते हैं कि इसका युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, तो कैसे याद रखेंगे? पंद्रह तो बाय डिफॉल्ट आप लगाएंगे ही लगाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर युद्ध पंद्रह सौ में हुए हैं। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा सब जितने युद्ध हुए हैं, उन युद्धों को देखने के बाद आप देखिए जो भी पंद्रह सौ सेंचुरी के युद्ध हैं वो तो पंद्रह सौ सेंचुरी वाले युद्ध एक ही जगह आप रखेंगे और याद करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। पंद्रह आपको लगाने की जरूरत ही नहीं है, लास्ट के दो वर्ड्स को आपको पकड़ना है। और घाघरा, घाघरा और इससे एक शब्द बनाइए, इससे क्या बनेगा? देखिए दो का होता है एन और नाइन, नाइन का होता है या तो पी या तो बी। तो यहाँ पे लिख दिया आपने नाप। तो घाघरा जब भी बस याद रखेंगे, घाघरा लड़कियां जब लेती हैं तो नाप करके लेती हैं, बस नाप आप याद रखेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। पंद्रह आप लगा लेंगे आगे तो हो जाएगा आपका पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी, आपको याद भी होगा। इसी तरह से जो भी आपका ये मैटर होगा उस मैटर से मिलता जुलता हुआ जो भी ये कोड है उससे शब्द आप रिमेंबर जी डॉट कॉम पे जा करके सर्च कर सकते हैं और बना सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपका मैटर क्या है। ध्यान दीजिएगा कि हमेशा और हमेशा आपके मैटर से मिलता जुलता ही वर्ड्स पकड़ें आप तो ज़्यादा अच्छा होगा, वही लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, एक बार फिर देख लेते हैं रिमेंबर जी डॉट कॉम पे। देखिए अब मुझे अगर याद करना है ट्वेंटी नाइन, जैसा कि मैंने देखा ट्वेंटी नाइन मैंने यहाँ पे सर्च किया तो देखिए ट्वेंटी नाइन से बहुत सारे नीपा नीपा नीप, देखिए बहुत सारे आ रहे हैं। आपकी बात है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बहुत सारे नव है, आप जो चाहें वो बना लें, जो आपके वर्ड से मैच करता हो, जिस जो आपको याद रखने में बिल्कुल इजी हो। एन पी ए ऐसे बना रखा है, जैसे भी जो आपकी मर्जी हो। अगर मान लीजिए पंद्रह सौ उनतीस से आपको डायरेक्ट याद रखना है तो वन फाइव टू नाइन आपने सर्च किया इस तरह से, तो देखिए इसके लिए बन जाएगा ये वर्ड्स, पूरा एक वर्ड्स। अगर आपके जो भी आपका मैटर था उस मैटर से मिलता जुलता यहाँ से कुछ मिल रहा है तो आप ज़रूर उसे रख लीजिए। ठीक है, वो डिपेंड करता है आप फोर डिजिट्स का बना रहे हैं, थ्री डिजिट्स का बना रहे हैं या फिर टू डिजिट टू डिजिट्स का बना रहे हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे टू डिजिट का ज़्यादा आसान होता है, बाकी इसको तो आप फिफ्टीन को आप बाय डिफ़ॉल्ट लगा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, कैसी रही ये वीडियो? हाँ, अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही हो आपको mnemonic बनाने में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व करूँगा। थैंक यू, जय हिंद।